उज्जेन में हाली में संपन्न हुए नगर पाली का निगम के महापोर पत के चुनाओं में फर्जी मदगणना का आरोब लगाते हुए कॉंग्रिस प्रत्याशी महेश परमार ने जिला एवं सप्र नियायदीश उज्जेन के समक्ष याची का दाखिल किया नियायले ने याची का दर्जकर संग्यान लेते हुए सबी प्रत्यक्ष दर्शियों को नोटिस जारी कर भाजबा पत्याशी मुकेश टटवाल एवं जिला निर्वाच नधिकारी उज्जेन सहीत अन्य प्रत्याशियों को भी याची का में पार्टी बना कर जबाब मांगा ह मद्रिप्रदेश में अलग-अलग चरणों में हुए नगरी निकाले चुनाओ के पहले चरण में 6 जुलाई को उज्जेन में वोट पड़े थे और 17 जुलाई को उसके नतीज़ा आई थे उज्जेन के महापूर पद के परिणाम के पीच जमकर हंगामा देखने को मिला था नगर निकम चुनाओं में आए परिणामों में महेश परमार को महापूर पद के लिए 1,3,358 वोट की लेखे और महेश परमार को 736 वोटों सहार का सामना करना पड़ा था जिसके बाद मतगणना इस तल पर जमकर हंगामा हुआ था और कॉंग्रेस ने था और प्रशासा न की मांग की गई है विदायक महेश परमार ने कहा है कि जिला निर्वाचन अधिकारी ने संविधान की दज्जियां उड़ा दी है जनता के जनादेश को बदल कर बनमर्जी तरीके से जनता को धोका देकर चुनाओ आयोग के आदेशों की अवहलना कर पांग्रेस एवं जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर आशी ससींग पर मेली भगत कर सत्ता के दवाव में चुनाओ परिनाम को बदलने का आरोप भी लगाया लोग तंत्र की हत्या करने का काम जिला निर्वाचन अधिकारी आसिस सिंग और भारती जनता पार्टी ने किया हमने मानने नियाले के सामने जिला नियाले में हमारा पक्ष रखा जिस फर्जी तरीके से चुनाओ परिनाओं को प्रभवित किया हमने नियाले में हमारा पक्ष रखा और आने वाली सुनवाई में हमें नियाले मिलेगा दूद का दूदर पानी के पानी होगा